हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel mission with Aakash में। आज हम बात करेंगे इस वीडियो में पिछली परीक्षा में बार-बार पूछे गए कंप्यूटर के क्वेश्चंस की। आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं, वीडियो को पूरा देखिएगा। आज का पहला क्वेश्चन है, कंप्यूटर में प्रयोग होने वाली जावा भाषा को किस कंपनी ने बनाया है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ओरेकल। कंप्यूटर में प्रयोग होने वाली जावा भाषा को ओरेकल कंपनी ने बनाया है। दोस्तों जैसा कि अगले महीने नवंबर में UPPCL Lekha lipik की परीक्षा होने वाली है। दोस्तों ये परीक्षा दो पार्ट में होगी। पहला पार्ट होगा कंप्यूटर का, जो कि क्वालिफायर पार्ट होगा। यहाँ पर कंप्यूटर से 50 प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें आपको 50% नंबर लाना जरूरी है, तभी आप पार्ट टू में क्वालिफाई कर सकते हैं। दोस्तों उसके लिए आपको कंप्यूटर की नॉलेज अच्छी होना ज़रूरी है। उसी को देखते हुए हम आपके लिए कंप्यूटर की सीरीज़ भी स्टार्ट किए हैं। जैसा कि हमारे यहाँ पहले से अकाउंट का सीरीज़ स्टार्ट है, अब मैंने कंप्यूटर की सीरीज़ भी स्टार्ट की है। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम डेली आपके लिए कंप्यूटर की सीरीज़ भी लाने वाले हैं। आइए दोस्तों देखते हैं अगला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है, नेटवर्क में कंप्यूटरों को जोड़ने की भौगोलिक व्यवस्था को क्या कहा जाता है? लैन, वैन, टोपोलॉजी, कनेक्टिविटी। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, टोपोलॉजी। नेटवर्क में कंप्यूटरों को जोड़ने की भौगोलिक व्यवस्था को टोपोलॉजी कहते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, किसी भी वेबसाइट के नाम में एचटीटीपी क्या होता है? प्रोटोकॉल, वेबसाइट का नाम, सर्वर, इनमें से कोई नहीं। किसी भी वेबसाइट के नाम में एचटीटीपी क्या होता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, प्रोटोकॉल होता है। अगला क्वेश्चन, कोड को सांकेतिक शब्दों में बदलने को क्या कहते हैं? स्क्रैम्बलिंग, फायरवॉल, इंस्क्रिप्शन, इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इंस्क्रिप्शन। ठीक है, अगला क्वेश्चन। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, ये सभी ऐसे क्वेश्चन हैं जो पिछले परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं और आगे भी पूछे जाने की उम्मीद है। इंटरनेट पर प्रयुक्त होने वाला मानक प्रोटोकॉल कौन सा है? HTML, HTTP, Java, TCP, IP। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, TCP/IP। अगला क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जाता है। डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म क्या है? World wide web, wide work web, world wide web, none of these. चलिए इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताइए। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। सातवां क्वेश्चन है, इंटरनेट के द्वारा वस्तुओं के लेन देन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? E selling, e trading, e commerce, none of these. Internet के द्वारा वस्तुओं के लेन देन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ई Commerce. अगला क्वेश्चन, आठवां क्वेश्चन है दोस्तों, कट कमांड के लिए शॉर्टकट की क्या है? Control Z, control X, control A, control E. Cut command के लिए शॉर्टकट की क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, कंट्रोल एक्स। अगला क्वेश्चन, डाटा को स्थायी रूप से संग्रहित नहीं करता है। Hard disk, ROM, RAM, floppy disk. Data को स्थायी रूप से संग्रहित नहीं करता है। चलिए इसका सही आंसर बताते हैं आपको, ऑप्शन सी, रैम, जिसका फुल फॉर्म है रैंडम एक्सेस मेमोरी। अगला क्वेश्चन, ईमेल का जन्मदाता कौन है? Bill Gates, Stephen Hawking, Tomlinson, Roger Binny. Email का जन्मदाता कौन है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, टॉमलिंसन। ठीक है, आइए देखते हैं ग्यारहवां क्वेश्चन। दोस्तों उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आ रही होगी आपको। प्रतिदिन ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ग्यारहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी कंप्यूटर की स्थायी मेमोरी है? सीडी, रोम, सीपीयू, रैम। इसमें आपको बताना है कौन सी कंप्यूटर की स्थायी मेमोरी है। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, रोम। आइए बात करते हैं बारहवें क्वेश्चन की। ए एल यू का फुल फॉर्म क्या है? Applied logarithm unit, arithmetic logic unit, artificial logic unit, application logic unit. दोस्तों ए एल यू का फुल फॉर्म है, काफ़ी बार पूछा जा चुका है ये question, option B, arithmetic logic unit. ठीक है, अगला क्वेश्चन, किस पीढ़ी के कंप्यूटर में आईसी इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का प्रयोग किया जाने लगा? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर से देखिए, किस पीढ़ी के कंप्यूटर में आईसी चिप का प्रयोग किया जाने लगा? प्रथम पीढ़ी, द्वितीय पीढ़ी, तृतीय पीढ़ी, चौथी पीढ़ी। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, तृतीय पीढ़ी से आईसी चिप का प्रयोग किया जाने लगा है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है? Fingerprint machine, sound, webcam, scanner. कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है? यहाँ पे देखिए दोस्तों, फिंगरप्रिंट मशीन ये है इनपुट डिवाइस, वेबकैम है इनपुट डिवाइस, स्कैनर है इनपुट डिवाइस, जो नहीं है वो है साउंड, ये आउटपुट डिवाइस है। अगला क्वेश्चन, पंद्रहवां क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा प्रोग्राम डिलीट की गई फाइल और फोल्डर को संचित करता है? Restart, undelete, help, recycle bin. कौन सा प्रोग्राम डिलीट की गई फाइल और फोल्डर को संचित करता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, रिसाइकिल बिन। ठीक है, सो फ्रेंड्स, ये वीडियो थी कंप्यूटर से संबंधित। अगर आपको डेली इस तरह की वीडियो देखना है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबा दीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और इम्पॉर्टेंट वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।